अक्सर आपने सुना होगा कि पहाड़ों में रहने वाले लोगों को बीमारियां काफ़ी कम लगती हैं, तो उसका एक कारण यहाँ की शुद्ध हवा पानी, बिना केमिकल से उगने वाली फल सब्जियां, अनाज तो है ही, लेकिन जो यहाँ पे फ्री में जड़ी बूटियाँ उगती हैं और यहाँ के लोग उसे अपनी डेली लाइफ में कंज्यूम भी करते हैं, तो ये भी एक बड़ा कारण है कि यहाँ के लोगों को ये जड़ी बूटियाँ कई बीमारियों से बचा कर रखती है। तो क्योंकि मैं आई हूँ अपने उत्तराखंड, तो आज की वीडियो में मैं आपको ऐसे ही Medicinal plant के बारे में बताऊँगी और आगे आने वाली कई वीडियोस में मैं आपको इसी तरह के Medicinal plants के बारे में बताऊंगी। तो आज का ये प्लांट है हमारा Kilmoda, जिसे कि हमारे पौड़ी गढ़वाल में Kingoda भी बोलते हैं और इसका बॉटनिकल नेम है Berberis aristata और इसे हिंदी में दारू हल्दी या दारू हरिद्रा के नाम से भी जानते हैं। जब हम छोटे थे तो इसके जो कोमल कोमल पत्ते होते हैं वो स्वाद में खट्टे होते हैं और इनको हम ना ढेर सारा मुंह में भर लेते थे और कहते थे कि हम पान खा रहे हैं। तो ऐसी हमारी बचपन की इससे ढेर सारी यादें भी जुड़ी हैं। Kilmoda एक कटीला पौधा है, इसमें आपको लंबे लंबे इस तरह के कांटे देखने को मिलेंगे और इसके जो फूल होते हैं वो हल्के पीले सरसों के रंग के, स्वाद में थोड़े खट्टे होते हैं। लेकिन जो इसके फल हैं वो जब कच्चे होते हैं तो स्वाद में थोड़े कड़वे और खट्टे, लेकिन जब वो पक जाते हैं तो डार्क बैंगनी रंग के मीठे और हल्के गुदे वाले होते हैं। लेकिन आजकल काफ़ी कम बारिश होने की वजह से इसके जो फल हैं वो बिल्कुल सूख चुके हैं। Kilmoda की मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ बहुत सारी हैं, जैसे कि इसमें anti diabetic, anti inflammatory, anti tumour, antiviral और एंटी बैक्टीरियल तत्व भी पाए जाते हैं। Kilmoda की जो ताज़ा जड़ें हैं उसका यूज़ मधुमेह और पीलिया दोनों की दवा बनाने के लिए किया जाता है और उसके पत्ते और फल इनका यूज़ भी दवा बनाने के लिए किया जाता है। इसकी जो डायबिटीज़ की दवा है उसमें कुमाऊं विवि बायोटेक्नोलॉजी विभाग ने सफल प्रयोग के बाद अमेरिका के इंटरनेशनल पेटेंट सेंटर से अपना पहला पेटेंट भी हासिल कर लिया है। तो ये बहुत बड़ी बात है कि उत्तराखंड में ऐसे प्लांट्स उग रहे हैं जिनकी इतनी ज़्यादा मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ हैं। लेकिन अब ये प्लांट विलुप्त होता जा रहा है। जब हम छोटे थे तो हमारे घर के आसपास ही इसके काफ़ी सारे प्लांट्स देखने को मिलते थे, लेकिन आज इसकी एक वीडियो बनाने के लिए मुझे अपने घर से 100 मीटर की दूरी तक जाना पड़ा और वहाँ पर भी इसके एक आधा प्लांट्स मुश्किल से देखने को मिले। तो उसका कारण ये है कि यहाँ पर लोगों को इसकी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ के बारे में ज़्यादा नहीं पता है और लोग इसको कटीली झाड़ी के रूप में समझकर काट लेते हैं। तो इसके लिए तो हम अपनी उत्तराखंड सरकार से ही रिक्वेस्ट करेंगे कि यहाँ पर कुछ ऐसे प्रोग्राम चलाए जाएँ जहाँ पर कि इन प्लांट्स के बारे में लोगों को बताया जाए, साथ ही यहाँ पे उनको ऐसी चीज़ें मुहैया करवाई जाए जिससे कि इससे रिलेटेड खुद का वो अपना रोज़गार शुरू कर सके, जिससे कि इन प्लांट्स को विलुप्त होने से भी बचाया जा सकता है और यहाँ पर जो पलायन हो रहा है उसको भी कुछ हद तक कम किया जा सकता है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। आपको ये वीडियो कैसी लगी, आप अपनी कोई राय देना चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही इस चैनल को, इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो मिलते हैं फिर किसी नई यूज़फुल वीडियो के साथ। Till then take care and bye bye.